दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जब भी हमें कोई मच्छर काटता है तो अक्सर ही हमें खुजली होने लगती है जिस जगह पर मच्छर काटता है, साथ ही उस जगह पर सूजन भी हो जाती है। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे इसका साइंटिफिक कारण। दोस्तों, आपको बता दें हमारे शरीर में कई सारे तत्व मौजूद होते हैं, जैसे कि ब्लड में RBC और WBC मौजूद होते हैं। WBC एक ऐसे तत्व होते हैं जो हमारे शरीर में मौजूद बैक्टीरिया इत्यादि को ख़त्म करने का कार्य करते हैं और हमारे शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं। जब भी कोई मच्छर हमारे शरीर को काटता है तो वह अपना लार हमारे ब्लड के अंदर इंजेक्ट कर देता है और ऐसा करने पर हमारा शरीर रिएक्ट करता है। इसके बाद हमारा जो शरीर होता है वो उस लार को एक विष की तरह लेता है और उसके खिलाफ कार्य करना शुरू कर देता है। जिस जगह पर मच्छर काट उस स्थान पर जाकर WBC इकट्ठा होने लगती हैं और उसके फलस्वरूप हमारा शरीर एक विशेष प्रकार का केमिकल जिसे हिस्टामिन के नाम से जाना जाता है उत्पन्न होने लगता है और उसके फलस्वरूप हमारी बॉडी में जिस स्थान पर मच्छर ने काटा है खुजली महसूस होने लगती है और सूजन हो जाती है।